हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल में। तो फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं पाँच मिनट में झटपट बनने वाले rava dosa. ये डोसा बहुत ही crispy होते हैं और फ्लेवर से भरपूर होते हैं। तो जब भी आपको टाइम मिले और डोसा खाने का मन हो तो आप झटपट जल्दी से बना सकते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये एक कटोरी चावल का आटा डाला है और उसी कटोरी से नाप के मैंने एक कटोरी सूजी डाली है, जस्ट अभी डाली है। और अब मैं यहाँ पे मैंने चार टेबल स्पून मैदा डाला है। मैदे से क्या होती है, बाइंडिंग आएगी हमारे डोसे में, क्योंकि ये डोसे का बैटर काफ़ी पतला होता है, आप देखेंगे इसको। और अब मैंने डाला है थोड़ा फ्लेवर और मतलब इन्हेंस करने के लिए तीन टेबल स्पून मैंने बेसन डाला है। और अब हम डालेंगे हरी मिर्ची, हमने हरी मिर्ची डाली है बारीक काट के। धनिया भी डालेंगे हम, नमक डालेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग। और अब Hing डाली है मैंने, Hing से काफ़ी अच्छा फ्लेवर आता है। तो अगर आपको पसंद है तो आप डालिए, वरना नहीं डालिए, कोई ऐसी बात नहीं है। और अब हम डालने वाले हैं जीरा। तो मैंने थोड़ा सा जीरा डालूँगी मैं यहाँ पे। और अब हम अपने धनिया ली है मैंने काट कर, वो डालेंगे। आप कड़ी पत्ता भी डाल सकते हैं, मेरे पास अभी अवेलेबल नहीं था इसलिए मैंने नहीं डाला है। और अब हम इसका बैटर बना लेंगे। तो हम जल्दी जल्दी पानी डालेंगे वरना इसमें लम्स हो जाएँगे। अभी हम इसको ज़्यादा पतला नहीं करेंगे, एक स्मूथ बैटर बना के रेडी कर लेंगे। तो मैंने एक स्मूथ बैटर बना के रेडी कर लिया है और मैंने अभी इसको ज़्यादा पतला नहीं किया है, ठीक है। तो अभी मैंने केवल दो गिलास पानी का ही यूज़ किया है और इसको बैटर इसका बढ़िया बना लिया है, बढ़िया कंसिस्टेंसी का। और अब हम इसको 10 मिनट तक रेस्ट करने के लिए रख देंगे। तो फ्रेंड्स 10 मिनट हो गए हैं और अब हमारी जो सूजी है वो भी अच्छे तरीके से फूल गई है और बैटर काफ़ी थिक हो गया है, है ना। तो अब हम इसमें और पानी डालेंगे। भगौनी घूम गई मेरी तो। <laughs> तो अब मैंने यहाँ पे एक गिलास पानी और डाला है और इसके बाद मैं एक गिलास पानी और डालूँगी, क्योंकि इसका जो बैटर होता है काफ़ी पतला होता है।
आप चाहें तो इसी वक्त इस पर प्याज भी ऐड कर सकते हैं अगर आपको पसंद हो तो। अब मैं इसको पैन में बनाऊँगी, तो क्योंकि मेरे पास जो डोसा का तवा था उस वो बिल्कुल प्लेन था, मतलब उसकी जो साइड में होती है ना ऐसे किनारी, वो नहीं थी, इसलिए हम जब बैटर डालते तो वो फैल जाता, क्योंकि ये बैटर काफ़ी पतला होता है, इसलिए मैंने ये पैन पे बना रही हूँ। तो हमारा पैन अच्छे से गर्म हो गया है, तो अब हम इसको पोंछ देंगे। ये बात आप ज़रूर याद रखिएगा कि हमें पैन को एकदम बहुत तेज़ गर्म करना होता है, उसके बाद पानी डालकर हम उसका टेम्परेचर जो है वो आ, एक सा कर लेंगे, जैसा कि हमें चाहिए होता है rava dosa बनाने के लिए। तो अब मैंने यहाँ पे दो चम्मच बैटर डाला है और अब हम इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर पकने देंगे। हम अपनी फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे ताकि जो हमारा डोसा है वो एकदम crispy बने। ये डोसा बनाने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बट ये सबसे इम्पोर्टेंट बात होती है कुछ जिनको आपको हमेशा ध्यान में रखना होता है जब भी आप ये डोसा बनाएं। तो देखिए अब जो हमारा डोसा है वो थोड़ा सूखा सूखा सा हो गया है, तो हम इसमें तेल डाल देंगे। मैंने उस वक्त तेल इसलिए नहीं डाला क्योंकि अगर हम उस वक्त तेल डाल देते तो ये डोसा मतलब तेल को एब्जॉर्ब कर लेता और वो बहुत ऑयली ऑयली सा हो जाता, इसलिए मैंने इस वक्त तेल डाला है। और अब हम इसको बिल्कुल लो फ्लेम पर ही पकने देंगे। हम जब तक पकाएंगे इसको, जब तक कि इसके जो होल्स हैं वो गोल्डन ब्राउन ना हो, हो जाए। देखिए आप वो कर, <laughs> करीब दो मिनट लगे हैं इसको पकने में और ये अच्छे तरीके से पक गया है। और जब ये पक जाता है ना फ्रेंड्स, तो इसकी जो साइड्स होती हैं वो अपने आप मतलब खींचने लगते हैं। देखिए मैंने एक बार भी नहीं उठाया था इसके पहले और देखिए अपने आप उठ के रेडी हो गए। कितना crispy है ये आप देख ही पा रहे होंगे। तो फ्रेंड्स हमारा डोसा बनकर रेडी है और इसी तरीके से आप बना सकते हैं। बहुत इजी होता है बनाना और बहुत जल्दी ये बन जाते हैं, मतलब जब मन हुआ बनाया और बस ख़त्म। तो इसी तरीके से हम दूसरा डोसा भी बनाकर रेडी कर लेंगे। ये आप देख रहे होंगे कितना crispy बना है आप हमारा डोसा। तो इसी तरीके से हम दूसरा डोसा भी बनाकर रेडी कर लेंगे। तो फ्रेंड्स इसी तरीके से मैंने दूसरा डोसा भी बनाकर रेडी कर लिया है और देखिए कितना crispy है ये। तो फ्रेंड्स आप भी ये डोसा ज़रूर बनाइएगा और अगर video अच्छी लगे तो video को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। और हाँ फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और video को लाइक करना ना भूलिएगा और प्लस बेल आइकन को प्रेस करना भी मत भूलिएगा फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आज की video में तो बस अब इतना ही। अब मिलते हैं एक नई video में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.